अगस्त और 27 अगस्त 2021 के सभी मोस्ट इंपोर्टेंट current affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में बताऊंगा डिटेल में एक्सप्लेनेशन एंड आपको मैप से भी समझाऊंगा। लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर देना आपको कमेंट बॉक्स में, तो कंप्लीट वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी, वेबसाइट पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी, तो डाउनलोड जरूर से कर लेना। जो है लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, exam tak hindi dot com. Start करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में जो है भारत और किस देश के बीच में KAZIND yudh abhyas हुआ है? बहुत इंपॉर्टेंट युद्धाभ्यास है KAZIND yudh abhyas. इंग्लिश में इसकी स्पेलिंग है K A Z I N D, ठीक है ना। काजिंद यानी कि कजाकिस्तान और इंडिया, तो ये के ए जेड का मतलब है कजाकिस्तान और I N D का मतलब इंडिया। तो कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में KAZIND yudh abhyas का पांचवा संस्करण जो है काजिंद 2021, ये अभी जो है कजाकिस्तान के साथ हुआ है। और ये कहाँ पर हुआ है? तो कजाकिस्तान में ही हुआ है। ये भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। वैसे युद्धाभ्यास पे अलग से वीडियो भी बना हुआ है और वेबसाइट पर भी डिटेल आर्टिकल लिखा हुआ है, आप लोग जरूर से पढ़ लेना। वेबसाइट पर बहुत सारे आर्टिकल लिखे हुए हैं अलग अलग कैटेगरीज में, जनरल नॉलेज, स्टैटिक जीके में वो आपको मिल जाएगा, बाकी एग्जाम वाइज वगैरह बहुत कुछ, ठीक है ना। अभी मैं आपको वेबसाइट के से रिलेटेड कुछ और अपडेट भी बताऊंगा, तो आपको ये याद रखना कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में होता है KAZIND yudh abhyas. यूके एंड इंडिया के बीच में हाल ही में होता है कोंकण युद्धाभ्यास, वो आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसके अलावा अगर बात की जाए बहुत ही इंपॉर्टेंट दो युद्धाभ्यास हैं, दो इंपॉर्टेंट युद्धाभ्यास हुआ था। जायर अल बहर जो युद्धाभ्यास है हाल ही मैंने आपको बताया था, जायर अल बहर वो कतर के साथ हुआ था और सऊदी अरेबिया के साथ हुआ था एक अगर बात करें अल बहर हिंदी नाम से एक ऐसा युद्धाभ्यास था जो कि जो है अल हिंदी अल बहत ऐसा कुछ नाम था, वो सऊदी अरेबिया के साथ हुआ था। पूरी लिस्ट आपको वेबसाइट पर अपडेटेड हो गई है, ठीक है ना। तो कजाकिस्तान के साथ अगर बात की जाए, कजाकिस्तान मैप में कहाँ पर है अभी मैं आपको बताऊंगा। पीएम कौन है कजाकिस्तान के? अस्कर मामिन पीएम है। राजधानी है नूर सुल्तान, इंपॉर्टेंट याद रखना, ये राजधानी का नाम चेंज हुआ था पिछले दो साल उन्नीस में हुआ था चेंज, लेकिन आपको फिर भी नाम याद रखना नूर सुल्तान है, अस्ताना पहले नाम था। एंड अभी जो है कजाकिस्तान टेंगे जो है ये यहाँ की करेंसी है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अभी मैं आपको जो है मैप बता लेता हूँ। यहाँ पर अगर बात की जाए तो मैप में कजाकिस्तान आपको कहाँ पर मिलेगा, तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे कजाकिस्तान मैप में कहाँ पर मिलेगा। ये है कजाकिस्तान, विश्व का दसवां नंबर का सबसे बड़ा क्षेत्रफल के आधार पर देश है, सेंट्रल एशिया का सबसे बड़ा लैंडलॉक्ड देश है, चारों तरफ जो है भूमि से घिरा हुआ ये देश है, आप लोग देख पाएंगे। एंड ये अगर बात की जाए यहाँ पर जो है मैं थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ये कजाकिस्तान है, नीचे जो है किर्गिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, इस तरफ जो है अगर बात की जाए ये कैस्पियन सागर है आपको दिख रहा है जो, एंड इसके अलावा यहाँ पर ऊपर जो है रशिया मिलेगा आपको। तो ये कजाकिस्तान है, इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है।
नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन की, ये भी युद्धाभ्यास से संबंधित है। दक्षिण चीन सागर साउथ चाइना सी में जो है भारत और किस देश की नौसेना ने संयुक्त युद्धाभ्यास किया है? आपका आंसर होगा सर वियतनाम, बताया था दो दिन पहले, अभी और क्या क्वेश्चन डाल दिया सेम, तो ये अलग है। यहाँ पर जो पांच दिन पहले जो जो है वियतनाम के साथ जो युद्धाभ्यास होता उसके अलावा एक और युद्धाभ्यास किया है इंडियन नेवी ने यहीं पर, और ये क्या है फिलीपींस के साथ। इंपॉर्टेंट याद रखना, दोनों ही देश जो है साउथ चाइना सी में इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं चाइना के अगेंस्ट, एंड इन दोनों के जो है साथ में इंडियन नेवी ने ये युद्धाभ्यास कर लिया है। इंपॉर्टेंट याद रखना, इन युद्धाभ्यास को कोई नाम तो नहीं रखा गया पर्टिकुलरली, लेकिन आपको याद रखना साउथ चाइना सी में वियतनाम और फिलीपींस के साथ में हाल ही में दोनों युद्धाभ्यास हुए हैं। फिलीपींस की अगर बात की जाए तो मनीला मिलेगी आपको कैपिटल, एंड मनीला में मिलेगा एडीबी का हेडक्वार्टर, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसके अलावा पेसो जो है ये यहाँ की करेंसी है, तो ये भी याद रखना। फिलीपींस की करेंसी क्या है, तो पेसो है फिलीपींस की करेंसी, ये भी आपको याद रखना। इसके अलावा अगर बात की जाए ये जो अभी युद्धाभ्यास हुआ है इसमें भारत की तरफ से आईएनएस रणविजय और आईएनएस कोरा ने हिस्सा लिया, ठीक है ना। तो ये आप लोग देख पाएंगे। अभी मैं आपको मैप से समझा देता हूँ कि साउथ चाइना सी कहाँ पर मिलेगा। तो यहाँ पर जो है हम लोग मैप में आ चुके हैं, ये सारे आसियान कंट्रीज आपको दिख रहे होंगे, ये आसियान कंट्रीज है सारे के सारे, जिसमें म्यांमार, थाईलैंड, आपको कंबोडिया मिलेगा, ये वियतनाम है पूरा का पूरा। वियतनाम जो है इतना मतलब पतला पतला यहाँ पर मिलेगा, ठीक है ना। एंड ये मिलेगा आपको फिलीपींस आइलैंड वाले। तो ये जो पूरा पूरा है ना, इसको कहते हैं दक्षिण चीन सागर, जो कि विश्व का सबसे बड़ा सागर है, महासागर नहीं, विश्व का सबसे बड़ा सागर कौन सा है, तो ये है साउथ चाइना सी। एंड इस पे चाइना जो है कंप्लीट अपना अधिकार जमाना चाहता है कि ये तो पूरा मेरा है, जबकि ये पूरा इसका हो ही नहीं सकता। लॉजिकल बात यह है कि जब अलग अलग देश है तो उनके आसपास का क्षेत्र तो उनका ही होगा। कि वियतनाम यहाँ तक फैला हुआ है, लेकिन यहाँ पर जो है इसकी चाइना की डोमिनेंस को कम करने के लिए जो है ये भारतीय और अमेरिका लगातार इन देशों के साथ जो है कॉन्टेक्ट में रहती है, और ये युद्धाभ्यास अभी यहाँ पर हुआ है। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में अफगानिस्तान से भारतीय लोगों को वापस लाने के मिशन का नाम क्या रखा गया? ये क्वेश्चन मैं आपको ये बता लूं, आपके आने वाले एग्जाम में पड़ेगा क्वेश्चन, सीधा बनेगा क्वेश्चन, क्योंकि अफगानिस्तान में अभी आपको पता होगा जब से तालिबान ने यहाँ पर अटैक किया है तो भारत अगले दिन से ही जो है भारतीय लोगों की सुरक्षा के लिए उनको जो है अपने स्वदेश लाने की योजना बना चुका है, और लगातार जो है इंडियन एयरफोर्स के विमान से जो है उनको लाया जा रहा है। और यहाँ पर अगर बात की इस ऑपरेशन का नाम क्या, ऑपरेशन देवी शक्ति, ये इस ऑपरेशन का नाम रखा है इंडिया ने। इंपॉर्टेंट याद रखना इस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन देवी शक्ति। ये किससे संबंधित है? ये अफगानिस्तान से भारतीय लोगों को वापस लाने का ऑपरेशन है, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। पंद्रह अगस्त को जो है काबुल पर कब्जा कर लिया था। अफगानिस्तान के जो राष्ट्रपति थे उस समय अशरफ गनी, वो भाग चुके थे। अब मैं उनको राष्ट्रपति क्यों नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि राष्ट्रपति है भी नहीं एक्चुअल में वो, ठीक है ना।
तो ये अभी की कंडीशन है। बाकी इंडिया के सभी लोग जो हैं लगभग लगभग सभी सुरक्षित हैं। भारतीय विदेश मंत्रालय जो है उनके लगातार जो है उन लोगों को वापस लाने का काम कर रहा है। अफगानिस्तान की अगर बात करें, काबुल मिलेगी कैपिटल यहाँ की, ठीक है ना। थोड़ा सा आपको स्टैटिक फैक्ट याद रखना है, काबुल कैपिटल है, सबको याद है ये तो। एंड शोरा कहते हैं यहाँ की संसद को, वैसे अभी इस संसद का कोई काम भी नहीं रह जाएगा। एंड अगर बात की जाए काबुल की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो हेलमंड रिवर जो है ना, ये इंपॉर्टेंट याद रखना है। हेलमंड रिवर जो है काबुल की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है, जिसका विवाद इनके जो है ईरान के साथ भी पड़ता है। ईरान के साथ इनका लंबा बॉर्डर है, लगभग 900 किलोमीटर के आसपास में। तो इस कारण से अफगानिस्तान और इंडिया का भी 100 किलोमीटर का जो है इंटरनेशनल सीमा है, इंपॉर्टेंट याद रखना है। हालांकि वो पीओके में पड़ती है अभी के टाइम पे, तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, इतनी सारी डिटेल्स। अभी क्या अगर बात के डेवलपमेंट हुई है, तो यहाँ पर जो अफगानिस्तान में अभी जो है, जो है अगर बात किया तालिबानियों का लगभग लगभग कंट्रोल है कुछ एरिया को छोड़कर। Operation Devi Shakti over 800 evacuated by India from Afghanistan so far. ये दो दिन पहले का आर्टिकल है, 24 अगस्त का, तीन दिन पहले का। एंड यहाँ तक जो है उस समय तक 800 लोगों को एवैक्यूएट कर दिया गया था, अभी तो और भी ज्यादा लोगों को लाया गया है, ठीक है ना। यहाँ पर नेक्स्ट आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, कल एक वेबसाइट पर पोस्ट आई थी 50 प्लस अंतर्राष्ट्रीय संगठन। तो मैं आपको बता दूं ये जो संगठन का जो ये पोस्ट है ना, ये आपको जरूर से पढ़ना चाहिए। इसमें आपको हेडक्वार्टर्स मिलेंगे, स्थापना वर्ष मिलेंगे, सदस्यों की संख्या मिलेगी। मैंने इंटरनेट पे पूरी रिसर्च की है, किसी भी एक पोस्ट में ये सारी डिटेल साथ में नहीं है, और ये सब है तो ट्रिक नहीं है, ठीक है ना। एंड ट्रिक है तो फालतू की ट्रिक है जो काम नहीं करती है। लेकिन ये जो 50 प्लस अंतर्राष्ट्रीय संगठन है बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैं आपको कुछ ओवरव्यू दे देता हूँ। ये आपको पोस्ट मिलेगी exam tak hindi dot com पर, जहाँ पर आप लोग जाएंगे पूरी की पूरी लिस्ट मिलेगी। पहले तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वही लिस्ट मिलेगी। इसके अलावा जो है आप लोग online book store, best book store जो है एग्जाम तक के बुक स्टोर से बुक खरीदिए, आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। जेनेवा में कौन से अंतर्राष्ट्रीय हेडक्वार्टर्स है ये सारे हैं, उनको शॉर्ट ट्रिक याद करने की ये शॉर्ट ट्रिक दी गई यहाँ पर। वॉशिंगटन में जो हेडक्वार्टर है उनकी शॉर्ट ट्रिक दी गई है, वियना में, रोम में, लंदन में, ये सब। इसके अलावा कुछ और फैक्ट्स भी दिए गए हैं और जो भी आपके डाउट्स है वो। एंड कमेंट करना वेबसाइट पे भी कुछ भी अच्छा लगे तो, ताकि हमें भी जो है आपको पता चले कि आप लोगों को क्या चाहिए आगे पोस्ट में। तो इस पोस्ट को जरूर से पढ़ लेना। नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन, हाल ही में आईसीआईसीआई Bank के एमडी एंड सीईओ कौन है जिनका कार्यकाल जो है लगभग दो वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है और ये 2023 तक के लिए कार्यकाल इनका इंक्रीज किया गया है। और ये आईसीआईसीआई के अभी जो है एमडी एंड सीईओ कौन है, तो ये है संदीप बख्शी। इंपॉर्टेंट याद रखना, इनका नाम ये अभी याद रखना अगले दो साल तक। तो संदीप बख्शी साहब जो है इनको बनाया गया आईसीआईसीआई Bank का MD and CEO. Industrial Credit and Investment Corporation of India, ये इस Bank की फुल फॉर्म है, इंपॉर्टेंट याद रखना। प्राइवेट सेक्टर का एक बड़ा Bank है आईसीआईसीआई एंड एचडीएफसी, तो आईसीआईसीआई Bank के बारे में याद रखना। चंद्रा कोचर कभी हुआ करती थी आईसीआईसीआई के हेड। अमिताभ चौधरी किसके, एक्सिस Bank के हैं। एंड शांतिलाल जैन, ये इंपॉर्टेंट नाम याद रखना इनका, इंडियन Bank के नए एमडी एंड सीईओ बने शांतिलाल जैन इंडियन Bank के, जिसका हेडक्वार्टर्स मिलेगा इन द चेन्नई।
अब आईसीआईसीआई Bank की बात आई है, I Industrial Credit and Investment Corporation of India, Sandeep Bakshi इसके हेड हैं अभी, मुंबई में हेडक्वार्टर है। 1994 वडोदरा में स्थापना हुई थी। हम है ना ख्याल आपका, ये इसकी टैगलाइन है, ठीक है ना। तो ये आईसीआईसीआई Bank की जो है टैगलाइन मिलेगी आपको। नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में जो है किस मंत्रालय ने सुजलाम अभियान शुरू किया? अब ये सुजलाम अभियान क्या है, नया अभियान कौन सा शुरू कर दिया है, तो ये आपको Current Affairs रटवाने के लिए शुरू कर दिया अभियान। और ये अभियान जो अभी हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय ने शुरू किया है, ठीक है ना। अगले लगभग 100 दिनों के लिए ये अभियान शुरू किया है। जो गांव ओडीएफ फ्री हो चुके हैं वहां पर भी सही तरीके से जो वेस्ट वाटर है उस वाटर का ट्रीटमेंट किया जाए, वाटर सीवरेज लगाया जाए, इन सबको देखने के लिए ये जो है सुजलाम अभियान शुरू किया गया, ताकि जो है जो गंदा पानी होता है उनको जो है अगर बात की सही ट्रीटमेंट करने के लिए सुजलाम अभियान शुरू किया। ओडीएफ फ्री जो भी गांव वगैरह हो चुके हैं, लगभग ओडीएफ फ्री गांव मतलब पूरा इंडिया को तो एक्चुअल में तो नरेंद्र मोदी जी ने 2 अक्टूबर 2019 को जो है घोषणा कर दी थी, बट एक्चुअल में अभी भी हुआ नहीं है। गांवों में अगर रियलिटी देखेंगे आप लोग बहुत जगह पर, तो ये आपको याद रखना है। जल शक्ति मंत्रालय ने अभी अभियान शुरू किया है, ये अगले 100 दिनों तक चलने वाला है। एंड ये भी आजादी की अमृत महोत्सव के तहत ही शुरू किया गया है। जल शक्ति मंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम में? गजेंद्र सिंह शेखावत जो है वो है जल शक्ति मंत्री, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है, जोधपुर से सांसद हैं। एंड ये जो है पहले जल शक्ति मंत्री हैं। होम मिनिस्टर एंड सहकारिता मंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम में? ये अमित शाह मिलेंगे। एंड ग्रामीण विकास मंत्रालय के मंत्री कौन है? तो नरेंद्र सिंह तोमर जो है ये है प्रेजेंट टाइम में। नेक्स्ट है सिक्स्थ क्वेश्चन, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने अफगानिस्तान में फंडिंग रोक दी है? बिल्कुल ये जो है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है? ये वर्ल्ड Bank है। हालांकि आने वाले टाइम में लगभग लगभग सभी जो है ना वो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं अफगानिस्तान में कोई फंडिंग नहीं करेगी। जो पहले डेवलपमेंट के नाम पे यहाँ पर जो है गरीबी के नाम पे जो बहुत सारे फंड आते थे वो भी रोक लिए वर्ल्ड Bank ने, क्योंकि उनको पता है ये फंड डायरेक्ट जाएंगे तालिबान के पास में। तो ये फंड अभी वर्ल्ड Bank ने फिलहाल के लिए रोक लिए गए। आने वाले टाइम में और भी जो भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है आईएमएफ जैसे वो भी रोक लेंगे। आईएमएफ यानी कि International Monetary Fund and NDB New Development Bank, ये जो है ब्रिक्स का Bank है, ठीक है ना। अब वर्ल्ड Bank की बात है तो वर्ल्ड Bank के बारे में जान लेते हैं। वर्ल्ड Bank की अगर बात करें 189 इसके जो है मेंबर है। अभी मैंने जो ये पोस्ट लिखे ना यहाँ पर वर्ल्ड Bank के बारे में भी आपको डिटेल मिल जाएगी सबसे ऊपर, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे। मैं आपको बता दूं 1945 में स्थापना हुई थी, वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर मिलेगा, 189 कंट्रीज है, आईएमएफ के 190 हो चुके हैं, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। डेविड मालपास जो है ये इसके अध्यक्ष है, प्रेजेंट टाइम में इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है सातवां क्वेश्चन, हाल ही में एडीबी की रिपोर्ट के अनुसार कोविड 19 के कारण एशिया में कितने मिलियन लोग अत्यधिक गरीबी में चले जाएंगे, यानी कि पुअरिटी जो है वो यहाँ पर और बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर एस्टिमेटेड ये है कि 80 मिलियन लोग जो हैं लगभग जो है यहाँ पर रफ आइडिया है 8 करोड़, तो इतने सारे लोग जो हैं अत्यधिक गरीबी में चले जाएंगे। एशिया स्पेशल बात की ओनली एशिया में, क्योंकि एशिया जो है विकासशील देश है और बहुत सारे एशिया के देश जिसमें इंडिया इंक्लूडिंग ये कोविड से बहुत अफेक्टेड रहे हैं। तो एडीबी की रिपोर्ट के अनुसार ये अभी जो है अगर बात की जाए तो ऐसा कुछ होने वाला सीन है। एडीबी के बारे में आपको कंप्लीट डिटेल होनी चाहिए। ये एक रीजनल Bank है। अगर बात की जाए यहाँ पर जो है मैं जो है एग्जाम तक पर सर्च कर लेता हूँ, एडीबी आपको कहाँ पर मिलेगा, ये मिलेगा आपको 33 नंबर पर एडीबी। 1966 में स्थापना हुई थी, मनीला फिलीपींस में हेडक्वार्टर्स मिलेगा। 67 अगर बात की जाए तो इसके मेंबर हैं मासात्सुकु असाकावा जो है ना ये प्रेजेंट टाइम इसके हेड है, इंपॉर्टेंट याद रखना है एडीबी के बारे में, ठीक है ना। एंड अशोक लवासा जो है ये उपाध्यक्ष हैं। अभी एडीबी की रिपोर्ट कौन सी है, तो एडीबी ने अभी जो है की indicators for Asia and Pacific and the Pacific 2021 ये एक रिपोर्ट जारी की है, जिसके अनुसार जो है एशिया के साथ जो, जो प्रशांत महासागर वाला जो एशिया वाला और ये सब क्षेत्र है इसके अकॉर्डिंग ये रिपोर्ट जारी की है। विकासशील एशिया में अनुमानित 75 से 80 मिलियन लोग जो है अत्यधिक गरीबी में धकेल दिया है कोविड 19 ने। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना एडीबी की रिपोर्ट। नेक्स्ट है आठवां क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने फतेह वन मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो फतेह वन सफल परीक्षण किसने किया है? ये अभी जो है पाकिस्तान ने इस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। एक्चुअल में आपको जो है पाकिस्तान के जो मिसाइल है ना उनका नाम जरूर से याद रखना है, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन बनता है कि ये जो है मिसाइल किस देश से संबंधित है। तो फतेह वन जो है ये पाकिस्तान संबंधित। अभी कुछ दिन पहले गजनवी जो मिसाइल है उसका भी सफल परीक्षण इन लोगों ने किया था, तो वह भी इसका नाम याद रखना। बाकी पाकिस्तान के बारे में आपको क्या याद रखना, मोस्ट अगर बात की जाए सबसे ज्यादा अगर बात की जाए यहाँ पर जो है अ, अ, जनसंख्या वाला शहर कौन सा है, तो कराची मिलेगा यहाँ पर जो है सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड सिटी। इस्लामाबाद कैपिटल है यहाँ की, इंपॉर्टेंट याद रखना। एंड इसके अलावा अगर बात की जाए तो इमरान खान प्राइम मिनिस्टर है, आरिफ अलवी जो है राष्ट्रपति है, नेशनल असेंबली कहा जाता है यहाँ की संसद को, इंपॉर्टेंट याद रखना है। ये सब आपको पाकिस्तान के बारे में याद रखना। नहरों का देश किसे कहते हैं, ये एक जो है स्टैटिक जीके का सिंपल सा क्वेश्चन बनता है, तो नहरों का देश जो है पाकिस्तान को कहते हैं। यहाँ पर आप अगर आप लोग आएंगे, फतेह वन पाकिस्तान जो है निर्मित मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम है, ये 140 किलोमीटर की सीमा तक जो है हथियार पहुंचा सकता है। एंड पाकिस्तानी सेना ने 2021 में शाहीन 3, गजनवी एंड बाबर इन और मिसाइल्स का भी परीक्षण किया, तो इन मिसाइल्स का भी नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट आगे बढ़ने से पहले अगेन मैं आपको बता दूं, जीके अगर आपको रिवीजन करना ना बहुत क्विक, तो ये बुक आप लोग परचेज करते हैं, 25 रुपीज आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे, 50 से ज्यादा टॉपिक्स मिल जाएंगे इन सभी सब्जेक्ट्स के, एंड 90 प्लस पेज की ये जो है ई बुक मिलेगी। वैसे ई बुक पे अपडेट होगा बहुत जल्दी, लेकिन अभी कोई अपडेट नहीं आने वाला, तो इसको भी आप लोग जो है डाउनलोड कर पाएंगे, बहुत ही अच्छी है।
अब एक कल के सवाल का आंसर, हाल ही में मणिपुर के नए राज्यपाल ला गणेशन बने, इंपॉर्टेंट याद रखना है। इनको जो है नजमा हेपतुल्ला की जगह बनाया गया है। मणिपुर के सीएम कौन है? एन बीरेन सिंह है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अब आज का क्वेश्चन, ई आई यू द्वारा जारी सेफ सिटी इंडेक्स में टॉप पर कौन सा शहर है? इसका नाम कमेंट बॉक्स में लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड ये अगर बात किया टॉप सिटी जो है ना, ये किसी देश की कैपिटल है, कैपिटल सिटी है। एंड ये अगर बात की जाए तो इतना अब आपके लिए मैंने सिंपल कर दिया है, तो आप लोग देख सकते हैं। एंड जो है यूरोप का देश है, अब इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं बता सकता। टेलीग्राम चैनल को मस्ट ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बाकी exam tak 2.0 नाम से एक और टेलीग्राम चैनल बनाया है, जहां पर सिर्फ आपको लिंक शेयर किए जाएंगे वेबसाइट के एंड सेकंड यूट्यूब चैनल के। तो जय हिंद, जय भारत।